हेलो जी, गुड इवनिंग, कैसे हैं आप सब? और एक बार फिर से welcome आपके अपने चैनल में। तो जी दिन है आज मंगलवार का, तारीख है इकतीस जनवरी, आ, साल के पहले महीने का आखिरी दिन है। कल से फरवरी जो है वो शुरू हो जाएगा। शाम का जो है वो टाइम हो गया है, साढ़े छः हो गए हैं। हिमांक जो है ये देखिए अभी यहाँ पर जो है मस्ती कर रहा है। और मैं जब खाना किचन में कुछ बना रही होती हूँ तो मुझे इसी बात का डर रहता है वो चोट वोट ना लगवा ले, वो मानता तो है नहीं, इसलिए जो मैं इसको ना किचन से बाहर ही रखती हूँ। और इस टाइम जो है फ़ोन वगैरह मैं इसको दे देती हूँ, लेकिन अभी जैसे फ़ोन उसको उससे है ना दूसरा फ़ोन छुपा के रखा हुआ है, तो अब ये यहाँ पर जो है वो आके बैठ गया है। और मैं बना रही इस वक्त खिचड़ी, क्योंकि मेरे मुंह में ना छाले हो गए हैं और जिसकी वजह से मैं कुछ भी ढंग से खा पी नहीं पा रही हूँ। खिचड़ी में तड़का लगा दिया है और अब कुछ मैंने सब्जियां वगैरह भी जो है वो मंगवाई हैं। सब्जियों को भी साथ साथ में जो क्लीन करके रख दूंगी, धो दूंगी सारी सब्जियों को। सुबह तक सारी सब्जियां सूख जाएंगी और उनको उनकी प्रॉपर जगह पे फ्रिज में, जो फ्रिज में लगानी है उसको फ्रिज में लगा दूंगी। जो जैसे प्याज आलू है वो सारी चीज़ें एक टोकरी में रखने की होती है उनको उसमें रख दूंगी। वैसे तो मैंने अभी ये सिंक क्लीन करके रखा हुआ, फिर भी जब मैं जितनी बार भी सब्जियां वगैरह वॉश करती हूँ उस टाइम पे सिंक को अच्छे से जो है वो क्लीन कर लेती हूँ। तो यहाँ पर सब्जियाँ वगैरह सारी चीज़ें जो है अलग अलग कर दूँगी, हरी सब्जियाँ अलग और बाकी की सब्जियाँ जो है वो अलग कर दूँगी, सारी की सारी अलग हो जाएंगी। तो बस यहाँ पर जो है सब्जियों को वॉश कर लेती हूँ, क्योंकि यही होता है जिस दिन जैसे खिचड़ी बनती है या दलिया बनता है। दलिया तो देखो देखो गर्मी में बनता है, लेकिन खिचड़ी बन रही है तो मेरे पास टाइम था। और मैं सच बताऊँ, मैं जब छः बजे मैं उठी थी ना बिस्तर से, तब मुझे ये था कि आज तो मैं कुछ ऐसा बना लूँ जिसमें कम टाइम लगे, घर का काम भी जल्दी ख़त्म हो जाए। और फिर ये सब्जियां वगैरह भी आ गई थी, मैं कहा ये काम ख़त्म करके बस अपना जो है वो बिस्तर पकड़ लूँ, क्योंकि पिछले पाँच छः दिन से ठंड इतनी ज़्यादा जो है फिर से हो गई है। सूरज तो निकलने का नाम ही नहीं ले रहा है, बस एक दो बार निकला था हल्का फुल्का दो मिनट के लिए, फिर जो है वापस जो फिर से चला गया था। और दो दिन से मेहंदी भी भिगो कर रखी हुई है, देखो क्या पता कल जो है निकल जाए तो मेहंदी भी लगवा लूँ, अगर ना निकला तो फिर रहने भी दूँ, क्योंकि क्या होता है ना कि ठंडी हवा जो कहते हैं ना वो बहुत बहुत ज़्यादा जो है वो। बस लगभग मेरी सारी सब्जियां जो है वो धुल गई हैं। और उसके बाद प्याज रहते हैं, प्याज को मैं डायरेक्ट जो है ऊपर ये जिसमें आलू धोकर रखे ना सबसे ऊपर जो है वो प्याज डाल दूंगी। और ये सारी हरी मिर्चें हैं ये भी मैंने धुल दी हैं और सुबह तक ये भी सूख जाएंगी, तो इन्हें एक अच्छे से पैकेट में पैक करके रख दूंगी। इस तरह स्टोर करके रखूँगी ना तब मैं आपको शेयर करूँगी। ये ऐसे स्टोर करके करीबन एक महीने तक जो है ये चल जाती हैं। और सब्जियाँ हमारी हो गई हैं। और ये है पेस्ट्री जो हमने अभी मंगवाई है, बच्चों को आज बहुत इच्छा हो रही थी पेस्ट्री खाने की, तो अभी जो है हिमांक के पापा लेकर आए हैं। तो वो सब खाने के बाद सब्ज़ी में जो है खिचड़ी है वो हमारी बन गई थी। सबसे पहले जो है मैंने सोचा क्यों ना साथ साथ में जो हिमांक के पापा के लिए जूस भी जो है बनाकर रेडी कर देती हूँ, क्योंकि उनका फास्ट है, सुबह से कुछ भी नहीं खाया है। तो ये है पपीता, पपीते का शेक जो है वो अभी मैं बनाने वाली हूँ। तो और हिमांक जो है बार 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 आज उससे उसके हाथ से फ़ोन ले रखा है ना, तो बार बार परेशान करने के लिए आ रहा है, वो रुकता नहीं है। मैंने कहा बेटा थोड़ी देर खेल ले, भाई के साथ खेल ले। और वरुण भी क्या करता है कि जब ये होता है ना कि हाँ मम्मी को ज़रूरत है अभी खेल ले, तो वो खेलता नहीं है बिल्कुल भी। फिर तो उसको अपन स्कूल के काम याद आ जाते हैं, फ़ोन याद आ जाता है, पता नहीं क्या क्या याद आ जाता है। और जब ये होता है ना कि हाँ अभी इनको सुलाना है, तब दोनों भाइयों का प्यार जगता है, जब उनको एक दूसरे के साथ खेलना होता है, सारे काम उसी टाइम करने होते हैं। तो जी यहाँ पर जो है पपीता वगैरह भी मेरा कट हो गया और जो भी मैं काम करती जा रही थी अपने किचन काउंटर टॉप को ना साथ साथ में जो है क्लीन करती जा रही थी। और किचन पर काउंटर टॉप पर अभी आपको ना बहुत सारा सामान दिखाई दे रहा होगा। कुछ सामान मैंने अभी मंगाया है, एक दो चीज़ें जो बिल्कुल ख़त्म हो गई थी, तेल हमारा सरसों का ख़त्म हो गया था, आटा भी ख़त्म हो गया है। तो वो सारी चीज़ें अभी जो है काउंटर टॉप पे ही रखी हुई हैं कि या तो इनको मैं सुबह खाली करूँगी, क्योंकि अभी तो ये था बस खाना वगैरह खिला दूँ बच्चों को और अपना बेसिक काम ख़त्म कर दूँ, दूध वगैरह दे दूँ। उसके बाद जो है मुझे कुछ नहीं करना है, मैं सिर्फ और सिर्फ जो है बिस्तर में जाके बैठूंगी, क्योंकि ठंड इतनी लग रही थी, पता नहीं क्यों मुझे इतनी ठंड क्यों लगती है। तो यहाँ पर शेक हमारा हो गया पपीते का रेडी। मैंने कुछ नहीं ऐड करा इसमें, सिर्फ दूध और चीनी मिलाई है और अच्छे से इसको तड़ा दिया है। और सबका जो है पपीते का शेक जो बच्चे भी लेंगे साथ में, उनको भी जो है वो दे दिया है। और अब बारी आती है मेरी। मैंने क्या सोचा था कि मैं खिचड़ी बनाऊँगी, नमकीन है, लग सकती है छालों में, लेकिन फिर मैंने दही निकाली थी, थोड़ी सी दही बची हुई थी कि दही जो है वो ठंडी होती है तो दही में मिक्स करके तब जो है खिचड़ी मैं खा लूँगी, ताकि ये खाई जाएगी, नहीं तो वैसे फिर वही जो है छाले पर लगती है तो बहुत ज़्यादा दर्द जो है वो होता है। तो मैंने यहाँ पर थोड़ी सी जो है वो दही ले ली है और इसको अच्छे से जो है फेंट देंगे। थोड़ा सा मैंने काला नमक डाल, काला सॉरी जीरा डाल दिया भुना हुआ, थोड़ा सा ये सेंधा नमक है वो डाल दूँगी। मैंने ना सेंधा नमक एक छोटी डिब्बी में कांच की में डाला हुआ था, वो कांच की डिब्बी जो है हिमांक ने फोड़ दी। तो उसके बाद फिर मैंने पैकेट अभी ये खाली किया नहीं था, अभी जो है कल देखूँगी, कल खाली कर दूँगी। तो खिचड़ी होगी हमारे बन के रेडी, गर्मा गर्म खिचड़ी खाइए। और अभी जो है हो गया नेक्स्ट मॉर्निंग और सुबह का टाइम हो गया, चाय सुबह के ये साढ़े पाँच हो गए हैं। तो चाय वगैरह हम लोगों ने पी ली थी। अभी मैं आज इतनी जल्दी क्यों सोकर उठी हूँ, क्योंकि क्या है कि वरुण का कल स्कूल से मैसेज आया कि स्कूल का टाइमिंग जो है वो चेंज हो गया, जल्दी हो गया। तो जल्दी के हिसाब से मुझे जो है आ, आ, जल्दी थोड़ा सा उठना पड़ा। अगर आज पाँच बजे मैं उठकर देखा है, अगर टाइम से काम ख़त्म हो जाता है या टाइम बचता है तो उसके हिसाब से देखूंगी, या पूरा पूरा टाइम लगता है उसके हिसाब से नेक्स्ट डे का उठना जो है वो देखा जाएगा। फिर उस टाइम के हिसाब से अपना डेली का उठना जो है वो फिक्स हो जाएगा, पाँच बजे उठना है या साढ़े पाँच बजे वो उठना है। तो जैसे जैसे मैं काम करती गई मेरे पास टाइम भी थोड़ा बहुत जो है वो बचता गया।
करीबन जो है मेरे पास 10-15 मिनट जो है वो बच गई थी। तो ये था कि ज़्यादा भाग दौड़ करके जो है ना करे, इससे अच्छा तो आराम से वरुण ने आराम से बैठकर खाना वगैरह भी खा लिया था। तो ये पाँच सवा पाँच का जो टाइम है मेरे लिए एकदम परफेक्ट है उठने का। और अब यहाँ पर जो है आज मैं बनाने वाली हूँ आलू और गाजर की सब्ज़ी। मटर है नहीं, मटर शायद भैया जो है वो डालना भूल गए, उनको बोला था एक किलो मटर के लिए। और जब मैं सब्जियाँ वॉश कर रही थी, धो रही थी ना सारी सब्जियाँ अच्छे से, तो उस टाइम पे मैंने देखा मटर तो है ही नहीं, तो मटर शायद भैया जो है वो डालना भूल गए, बोला था उनको मटर डालने के लिए। और तड़का लगाने से पहले मैं सोचा एक बार काउंटर टॉप पे कपड़ा लगा लेती हूँ, गैस पे अच्छे से कपड़ा लगा लेती हूँ और उसके बाद जो है तड़का वड़का लगाना शुरू करूँगी। तड़का लगाने के बाद जो है साथ साथ में जो है हिमांक वरुण को भी उठा दूंगी। और आज क्या हुआ कि वरुण को जैसे जल्दी उठाया तो उस चक्कर में हिमांक भी जो है आज थोड़ा सा जल्दी उठ गया। मैं जो आटा वगैरह मैंने छाना था शायद लगा भी लिया हो, उसके लगाने के बाद शायद जो है हिमांक सोकर उठ गया था। तो उसके लिए ना बहुत मुश्किल हो जाता है, क्योंकि छोटा बच्चा जब सोकर उठता है ना तो उस, आ, मतलब उसको ये चाहिए होता है कि आ, हाँ मम्मी उसको अपने पास चाहिए होता है कि मेरे पास लेट जाए, मेरे को सुला दे या जो कुछ भी है मम्मी प्यार करे, गोद में लेके बैठ जाए। लेकिन साथ में दूसरा बच्चा भी होता है और उसी टाइम हस्बैंड के जाने का भी टाइम हो जाए, तो सबके जो है ना फिर सुबह सुबह एक दूसरे के ऊपर ऐसे ही चिल्ला, नहीं मेरा ये काम नहीं हुआ, मेरा वो काम नहीं हुआ, मुझे ये करके दो, मुझे वो करके दो। दूसरी तरफ से वरुण का लंच रेडी करना, उसको भी बच्चे को हेल्प चाहिए होती है रेडी होने में, क्योंकि सर्दियाँ हैं। तो शिकायतें जो है सबकी शुरू सुबह सुबह ही जो है वो शुरू हो जाती हैं। तो और सबसे ज़्यादा नखरे जो है हस्बैंड लोग जो है वो करते हैं, क्योंकि क्या है ना कि भगवान ने हाथ दिए करने के लिए, लेकिन काम जो है वो करके देगी बीवी। और कितना ही कर लो शिकायतें, फिर भी आज ये नहीं किया, आज वो नहीं किया, वो सारी चीज़ें जो है वो रहती हैं। भाई हाँ आज ये करना था, अभी वो करना था, अब वो रह गया, ये नहीं किया, परफेक्ट नहीं हुआ, ये वो, ऐसा चलता ही रहता है। तो इस वक्त जो है मैं सबसे पहले लगा लेती हूँ तड़का, और मैंने सब्ज़ी में पानी डाल के जो है वो छोड़ दिया है। और यहाँ पर जो है मैंने तीन छोटे छोटे टमाटर लिए, एक हरी मिर्च लिया, उसका पेस्ट जो है वो मैं बना लूँगी। और आजकल प्याज ना मतलब अजीब से छिलके वाले प्याज जो है वो आ रहे हैं, तो मैं क्या करती हूँ कि प्याज को चॉपर में चॉप कर लेती हूँ। और ये टमाटर हैं अभी अच्छे वाले जो कहते हैं ना कि जिनका छिलका अच्छे से गिल जाए, वो वाले टमाटर अभी आ नहीं रहे हैं, तो इनको मैं मिक्सी में पीस लेती हूँ। नहीं तो क्या करती थी मैं हाथ से ही काट वाट जो है वो लेती थी। यहाँ पर तड़का लग रहा है तब तक जो है आटा वगैरह मैं छान लूँगी। और आज जो है मेथी की रोटी मैं बनाने वाली हूँ, क्योंकि हरी हरी जो है वो ताज़ा फ्रेश मेथी जो है वो आई हुई है। और आटा भी हमारा ख़त्म हो गया। कल बाल्टी को अच्छे से वॉश करके धूप निकलाई तो ठीक है, नहीं तो थोड़ी देर हीटर वगैरह चला के इसको सुखा के तब एक्स्ट्रा आटा, नया आटा इसके अंदर जो है वो मैं डालने वाली हूँ।
बस अभी जो है साथ साथ में तड़का भी हमारा हो जाएगा रेडी, साथ में गर्म पानी होने के लिए भी रख दूंगी। और तड़का गर्म पानी क्या है ना कि पीना भी होता है, बीच बीच में आटा भी लगाना होता है, सारे काम जो है वो करने होते हैं। तो यहाँ पर जो है बस हमने डाल दिया है टमाटर, और टमाटर का जो छोटे छोटे पेस्ट बनाया था ना वो पेस्ट मैंने इसमें ऐड कर दिया है। एक हरी मिर्च भी इसमें ऐड कर दी है। अभी डालेंगे नमक, हल्दी और मसाला, जो सब्ज़ी मसाला जो होता है वो, क्योंकि अभी धनिया पाउडर भी ख़त्म हो गया है और जो धनिया होता है ना सूखा धनिया, उसको डालने की आज मेरी इच्छा नहीं हो रही थी, कुछ बाद में याद आया, दिमाग से भी जो है वो निकल गया था। तो थोड़ा सा पानी डाल के इसको जो है वो हिला दिया है और ढककर जो है इसको थोड़ी देर के लिए आ, सिम मीडियम टू सिम गैस पर जो है ढककर जो है पकने के लिए छोड़ देंगे। अभी दूसरी तरफ आटा लगाने के लिए जो है पानी गर्म करेंगे, पीने के लिए भी पानी जो है वो गर्म करने वाली हूँ। और यहाँ पर जब तक पानी गर्म होगा तब तक मैं थोड़ी बहुत मेथी है मेरे पास, इसको भी चूट लेती हूँ। मेथी चूट कर जो है इसको अच्छे से काट वाट के धुल के इसको मैं आटे में जो है वो तो यहाँ पर जो है तड़का मैं बीच में चेक करी थी रेडी हुआ कि नहीं हुआ। अभी थोड़ा सा टाइम था तो मैंने सोचा साथ साथ में जो है इसको काट लेती हूँ, काट के और फिर जो है इसको साथ साथ में धुलकर थोड़ी देर इसका पानी जो है टपकने के लिए छोड़ दूँगी, क्योंकि क्या है ना पानी वगैरह टपकने में थोड़ा सा अच्छा पानी ड्रेन आउट होने में टाइम लगता है। और इसको काट के पानी ड्रेन आउट करके और इसको जो है मिला दिया है आटे में। और अभी यहाँ पे तड़का हमारा रेडी हो गया था। साथ साथ में जो सब्जियाँ मैंने काट के रखी थी वो सब्जियाँ भी मैंने इसके अंदर जो है वो डाल दी हैं। आलू हैं और गाजर है, ये वाली सब्ज़ी जो है वो मैंने बनाई है। ढककर जो है वो पकाएंगे। अभी दो सीटियाँ दिलाऊंगी इसके अंदर, दो सीटियों में सब्ज़ी हमारी जो है वो बनके रेडी हो जाएगा। बिल्कुल आधा घूंट इसमें पानी ऐड करा है ताकि सब्ज़ी नीचे लगे ना, बस हल्का सा बिल्कुल आधा घूंट पानी इसमें ऐड करा है। और सीटियाँ लगने के लिए अभी मैंने इसको छोड़ दिया है। मेथी को मैंने मिला लिया है आटे में, अब लगाएंगे आटा, साथ में नमक भी जो है टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें डाल लिया है। अच्छा जी, बहुत बार जो है कमेंट आते हैं आप आटे में नमक क्यों डालते हो, तो आटे में नमक एक तो नमक जो होता है वो आटे को बहुत अच्छे से असेंबल करता है, आटा बहुत अच्छे से गूंदता है। दूसरा क्या होता है, आटे में नमक डालने से जो है रोटी का टेस्ट जो है वो बढ़ जाता है। बिना एक कभी ना बिना नमक की रोटी बिना नमक की रोटी और नमक की रोटी दोनों अलग अलग खा के देना, टेस्ट आपको अलग से जो है वो पता चल जाएगा। अच्छा जी, यहाँ पर जो है आटा भी मैंने लगाकर थोड़ी देर के लिए छोड़ दूंगी। तब तक जो है मैं वरुण की हेल्प करने आ गई थी। और पीछे आप जो कपड़े देख रहे हैं, ये जो कल परसों मैंने कपड़े धोए थे वो कल शाम तक जो वो सूख गए थे, तो रात को उतार दिए थे। अभी टाइम लगेगा ना, टाइम लगते ही इनको तय बना के जो है वो मैं रख दूँगी। बस वरुण भी हो गया था रेडी। और इसी बीच जो है हिमांक भी जो है सोकर उठ गया था, लेकिन वो काफ़ी टाइम तक तो वो बिस्तर में लेटा रहा, मम्मी मम्मी करता, फिर बीच बीच में इसको पापा को भी बोलती रही कि एक बार संभाल लो संभाल लो, क्योंकि छोटा बच्चा है वो बिस्तर से निकल के आएगा तो ठंड वगैरह लगने का डर भी जो वो बहुत ज़्यादा रहता है। बस अभी जो ये मौसम निकल जा रहा है ना वापस, इसमें और भी ज़्यादा डर होता है ठंड लगने का। और यहाँ पर हिमांकी वरुण की जो है सब्ज़ी मैंने ठंडी होने के लिए छोड़ दी है, तब तक मैं आटा वगैरह रोटी लगाऊंगी। ये देखिए, ये बस वेट करके निकल ही आया था।
तब तक जो है अभी मैं साथ साथ में जो है रोटियां भी सेक दूंगी। और वरुण जो है एकदम रेडी हो गया था, उसके बाल वाल भी बनाने में मैं हेल्प कर दी थी, मतलब प्रॉपर रेडी हो गया था। अभी इसको ये था कि मैंने पूछा था कि वो गर्म दूध लेगा या रोटी खाएगा। पहले बोला कि गर्म दूध लूँगा, फिर बोला कि नहीं दूध नहीं लूँगा रोटी खाऊंगा। तो मैंने सोचा एक एक दो रोटी जैसा भी उसको भूख होगी वो खाकर चला जाएगा। दो रोटी उसके टिफ़िन में डाल दूँगी और फ्रूट आज देने वाली नहीं हूँ क्योंकि आज उसका जो है लंच सॉरी आज उसकी कैंटीन है। तो पहले कैंटीन उसका मंडे और ट्यूसडे होती थी, अब वेनसडे और थर्सडे होती है। तो बस यहाँ पर जो है गर्मा गर्म रोटियाँ रेडी कर दूंगी, साथ साथ में टिफ़िन भी रेडी कर दूंगी। और आज ही वरुण को छोड़ के आने का कोई चक्कर नहीं है क्योंकि छोड़कर जो हिमांक के पापा आने वाले हैं। अभी व्लॉग का एंड करूँगी मैं यहीं पे, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। टिल then bye bye. जो फर्स्ट टाइम विजिट करा लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much for watching.